वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
R O R O दो हज़ार तेईस की वैकेंसीज पर जो एग्जाम कंडक्ट हुआ था फेब मंथ में, उसके कैंसिल होने के बाद फाइनली एग्जाम आयोग द्वारा कराया जाएगा टेंटेटिव कैलेंडर के हिसाब से बाईस बारह दो हज़ार चौबीस को। बाईस बारह दो हज़ार चौबीस को होने वाले एग्जाम के लिए लगभग आपके पास 124 कुछ एक दिवस का समय शेष है, तो 124 दिवस में किस तरीके से आप R O R O prelims की पूरी समय की तैयारी कर सकते हैं, इस बारे में पूरा STRATEGY वीडियो रहेगा। क्या क्या आपसे आपको पढ़ना चाहिए और अगर आप इस ग्रुप में आए हैं जो हमारा PAID GROUP शुरू हुआ है 27 तारीख को अगस्त मंथ में, तो उस ग्रुप को ज्वाइन करके किस तरीके से आप स्टडी कर सकते हैं, ये यहाँ पे देखिए। जो लोग 27 अगस्त वाले ग्रुप में आए हैं, ये आपका STRATEGY वीडियो है पूरा, इसको ध्यान से देखिएगा शुरू से आखिर तक। सारी महत्वपूर्ण चीज़ें इसमें आपको R O R O prelim संबंधित बताई गई हैं। हमको फेब वाले एग्जाम से क्या सीख लेना चाहिए, किस तरीके से कौन-कौन सी गलतियां नहीं करना चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ों पर फोकस करना है, R O R O exam के क्या इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं, सबको यहाँ पर ब्रीफली यहाँ पर डिकोड करेंगे। आइए शुरू करते हैं। 22 दिसंबर को होने वाले पेपर के लिए प्रीलिम्स परीक्षा की पूरी तैयारी यहाँ पर कराई जाएगी। 3 जुलाई को ही मेंस परीक्षा की तैयारी के लिए हमने PAID GROUP अपना शुरू किया है। आप चाहें तो मेंस के लिए भी जुट सकते हैं। अगर आप, अ, प्रीलिम्स का बड़ा चंक तैयार कर चुके हैं सिलेबस का, तो मेंस के लिए जुट सकते हैं। स्टडी मटेरियल PAID GROUP में आपको जोड़ा गया होगा। जो लोग फुल PAID GROUP में आपको स्टडी मटेरियल PAID GROUP में जोड़ा गया होगा, क्विज ग्रुप में जोड़ा गया होगा और डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में जोड़ा गया होगा। डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में आप R O R O syllabus संबंधित डाउट पूछ सकते हैं, आप PYQ संबंधित डाउट पूछ सकते हैं, आप, अ, रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस में कोई तथ्य अगर आपको नहीं सम-, समझ में आया, कोई कॉन्सेप्ट अच्छे से नहीं क्लियर हो पाया, उसके बारे में पूछ सकते हैं। PAID QUIZ के प्रश्न में कोई डाउट है उससे पूछ सकते हैं। कोई भी आपका डाउट अगर R O R O prelim syllabus के एम्बिट में आता है तो उसके संबंधित डाउट यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं। हमारे, अ, डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में विद इन सिक्स आवर्स आपको डाउट का जवाब दिया जाता है। दिन के समय में पूछेंगे तो आपको इतना वेट नहीं करना पड़ता, तुरंत तुरंत आपके डाउट सॉल्व किए जाते हैं। आपने देखा ही होगा। स्टडी मटेरियल PAID GROUP में आपको स्टडी मटेरियल दिख रहा होगा, कुछ स्टडी मटेरियल अभी दिया गया है, कौन-कौन सा दिया गया अभी हम डिस्कस करेंगे। कुछ स्टडी मटेरियल अभी आपको दिया गया है और फिर डेली नोट्स फॉर्म में आपको स्टडी मटेरियल मिलेगा। रिकॉर्डेड क्लासेस आपको एक साथ मिल गई होगी, उनका उपयोग कैसे करना है, कैसे कैसे ये सारी चीज़ें आपके लिए उपयोगी होंगी और कैसे इन सभी को पढ़ करके तैयार करके आप अपना cut off क्लियर कर सकते हैं, इसके बारे में बात करना शुरू करते हैं। जो लोग भी हमारे ग्रुप में ज्वाइन हुए हैं, आगे ज्वाइन होंगे, सभी से रिक्वेस्ट है, 3 जुलाई वाले ग्रुप में मान लीजिए आप 10 जुलाई को भी आते हैं तो आप STRATEGY वीडियो सबसे पहले देखा करिए और फिर PAID GROUP में स्टडी मटेरियल कैसे देखें वाला वीडियो देखा करिए। इस पर आपको सब कुछ समझ में आएगा कैसे यहाँ पर स्टडी मटेरियल का उपयोग करना है, कैसे आपको डेली अपनी स्टडी मैनेज करनी है, डेली कितना पढ़ना है, रिकॉर्डेड क्लासेस कैसे, अ, देखें और फिर डेली नोट्स कैसे रिवाइज करें, PYQ कैसे लगाएं, PAID QUIZ कैसे लगाएं, किसका क्या औचित्य है, सब कुछ इसमें अभी एक एक करके बिंदुवार डिस्कस करना हम लोग शुरू करते हैं।
R O R O का जो ये पेपर हुआ था, जो कैंसिल हुआ है ग्यारह फेब को जो हुआ था, इससे हमें काफ़ी सीख मिलती है किस तरीके से लेटेस्ट TREND के हिसाब से आपको तैयारी करनी है और किस तरीके से पूरे सिलेबस को ओवरऑल आपको तैयार करना पड़ेगा और किस तरीके से आर ओ आर ओ का जो प्रीलिम्स पेपर और मेन्स पेपर होते हैं, one of the toughest G S के पेपर होते जा रहे हैं। आप यकीन मानिए, आप थोड़ा सा कंपेयर भी करें, अगर आप लास्ट ईयर का यूपीपीएससी अपर का प्रीलिम्स का पेपर उठा लें और ये वाला पेपर उठा लें, तो जिस हिसाब से सवाल यहाँ पे पूछे गए, लेंदी सवाल, टफ सवाल, ट्रिकी सवाल और अलग अलग तरीके के सवाल इसमें बनाए गए, आपको कई बार लगने लगेगा कि आर ओ आर ओ का पेपर ज़्यादा टफ है। लेकिन इतने टफ पेपर होने के बावजूद भी study for civil services के स्टूडेंट आराम से 151 क्वेश्चन यहाँ पर निकाल सकते थे। हिंदी जीएस को अगर मिलाकर के बात करें, 58 क्वेश्चंस आप हमारे हिंदी के स्टडी मटेरियल से और PAID QUIZ से निकाल सकते थे। TEST SERIES हम लोग काउंट ही नहीं कर पाए थे। R O R O leak के केस की वजह से हम लोग TEST SERIES अपनी चेक ही नहीं कर पाए। आप सिर्फ देखें study for civil services के नोट्स के माध्यम से और हमारे प्रैक्टिस रिसोर्सेज के माध्यम से, जिसमें TEST SERIES नहीं शामिल कर रहे हैं, आप 200 में से एक सौ इक्यावन क्वेश्चन यहाँ पर निकाल सकते थे और cut off ज़्यादा से ज़्यादा इन दोनों पेपर्स का एक्सपेक्टेड था 115, 120 यू आर कैंडिडेट के लिए। इतना ही एस्टिमेट किया जा सकता था अगर सब चीज़ें सही रहती। खैर जो भी हुआ, आपके पास एक सेकंड चांस है। हमने स्टडी मटेरियल को अपडेट किया है। इस बार रिकॉर्डेड क्लासेस का भी फीचर हमने कुछ सोच समझ के ऐड किया है। रिकॉर्डेड क्लासेस का फीचर ऐड करना समय की मांग है, क्योंकि जो कंसेप्चुअल क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं, जो कंसेप्ट पूछे जा रहे हैं, जैसे महात्मा गांधी वाला जो क्वेश्चन देखें मिलिटेंसी से संबंधित जो पूछा था, इसमें कंसेप्ट बिल्डिंग की ज़रूरत है। असर्शन रीजन रीजन वाले जो क्वेश्चन बन रहे हैं रिकॉर्डेड क्लासेस में यही फोकस किया गया है कि असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकें, चीज़ों को डेप्थ में समझें, उनकी इंसाइट गैदर करें। असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन डायरेक्टली बुक से नहीं होते हैं कभी भी। बुक से असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन आयोग नहीं बनाता। आयोग के फ्रेश क्वेश्चन होते हैं असर्शन रीजन वाले, कथन कारण वाले सवाल करने के लिए आपको कॉन्सेप्ट बिल्डअप जरूरी है। कॉन्सेप्ट बिल्डअप का मतलब ये है कि मान लीजिए आप मेडिवल में पढ़ रहे हैं तो मेडिवल में आप इक्तादारी पढ़े, इक्तादारी सिस्टम पढ़े, और फिर आपने मनसबदारी सिस्टम मुगल पीरियड की पढ़ी और जागीरदारी सिस्टम पढ़ी, जागीरदारी और इजरादारी पढ़ी आपने रेवेन्यू से संबंधित, रैयतवाड़ी आपने पढ़ा। तो इनमें क्या क्या महीन अंतर होते हैं, कौन किस भूमि का मालिक बनता है, जैसे नायंकार सिस्टम आपने विजयनगर में पढ़ा, तो इन सब में आपस में क्या समानताएँ या डिफरेंसेस हैं, आजकल इससे संबंधित सवाल बना दे रहे हैं। समझ रहे हैं आप? मतलब पूरा सिलेबस से संबंधित आप सवाल एक पूछा जा रहा है। पहले ऐसा नहीं, ऐसा होता था कि ये फला टॉपिक से ये वाला सवाल है, ये टॉपिक से ये वाला सवाल है। अब टॉपिक वगैरह कुछ नहीं, पूरे सिलेबस से सवाल पूछे जा रहे हैं। आप कई सारे प्रश्न ऐसे देखेंगे कि उसमें एंशिएंट मेडिवल का क्वेश्चन मिला के पूछा है या फिर मॉडर्न और मेडिवल क्वेश्चन मिलाकर पूछा है। जैसे एंशिएंट के जो प्लेसेस थे इस समय के हिसाब से पूछा कि कौन कौन सी प्लेसेस अफगानिस्तान में नहीं है। आप देखेंगे ये पूछा गया था इसी पेपर में, जिसमें समरकंद, फरगाना वगैरह दिया गया था, उसमें पूछा गया था कि कौन सा अफगानिस्तान में स्थित नहीं है। तो इस तरीके एक सवाल जिसमें हिस्ट्री ज्योग्राफी को लिंक करके, ज्योग्राफी और एग्रीकल्चर को लिंक करके सवाल पूछे जा रहे हैं। तो इसी वजह से हमने यहाँ बताया कि रिकॉर्डेड क्लासेस भी आप पढ़ें हमारे नोट्स के माध्यम से कि फैक्चुअल, कॉन्सेप्चुअल सभी तरीके के क्वेश्चन कर सकें और पेपर अगर इससे भी टफ आ जाए तब भी आप cut off निकालने की स्थिति में रहें। लगातार हमने प्रूफ यहाँ पे दिखाए।
रिकॉर्डेड क्लासेस का फीचर पहले नहीं होता था, लेकिन फिर भी आप इतने सारे क्वेश्चन निकाल सकते थे। कट ऑफ से बहुत ज़्यादा का आप कर सकते थे, कट ऑफ से इतने नंबर ऊपर कर सकते थे कि अगर एक आधे में आप अनफॉर्चुनेट भी रहे, आयोग ने गलत उत्तर भी मान लिया, तब भी आप कट ऑफ से आगे रहे। study for civil services का एकमात्र उद्देश्य आठ नौ वर्षों से है कि जो भी व्यक्ति, जो भी स्टूडेंट हमारे यहाँ पर इनरोल होते हैं, मैक्सिमम लोग यहाँ पर सिलेक्ट हो। जाहिर सी बात है कि सारे लोग नहीं सिलेक्ट हो सकते हैं क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स लिमिटेड होती हैं, लेकिन मैक्सिमम लोग हमारे यहाँ पर सिलेक्ट होते रहे हैं। लगातार वैकेंसीज़ की संख्या कम होती जा रही है, लेकिन हमारे सिलेक्शन रेशियो नहीं कम हुए हैं क्योंकि हमने अपने study material को लगातार अपडेट किया है और इसको इस तरीके से अपडेट किया कि आप क्वेश्चन कर सकें। बहुत ही कम बुक्स में साइमन कमीशन के दूसरी बार आने की डेट वगैरह मेंशन थी और साइमन कमीशन ने कहाँ कहाँ पर यात्रा की थी लिखा हुआ था, लेकिन हमारे study material में सारी चीज़ें मौजूद थी। और आप देखें इतनी इन्फॉर्मेशन थी, कोई ऐसा नहीं कि सौ पेजेस में। साइमन कमीशन हमने एक पैराग्राफ में ख़त्म किया था और कई सारी बुक्स में इसमें पूरी डिटेल भी भर रखी है, लेकिन जो ज़रूरी चीज़ है जो एग्जाम में पूछी गई थी वो नहीं दी हुई थी। तो ये study for civil services को अन्य study material और अन्य कोचिंग संस्थानों से अलग करने का काम करता है। इसमें जो है हमारी तारीफ़ नहीं है, इसमें ये है कि हमने यहाँ पर निष्ठा के साथ काम किया है, हमने इंश्योर किया है कि लगातार हमारे स्टूडेंट सफल हों, उस दिशा में काम किया जाए। तो किसी भी तथ्य को अगर पूछा जाएगा आयोग के द्वारा तो ऐसा नहीं कि हम उसे मिस कर दें, हम लोग इसके लिए लगातार तैयार रहते हैं, तत्पर रहते हैं और कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए हमने रिकॉर्डेड क्लासेस भी यहाँ पर देना आपको उस ग्रुप में शुरू कर दिया है। study material कैसे कैसे दिया जाएगा इसको समझ लीजिए। ग्रुप शुरू होते ही आपने देखा होगा study material वाले ग्रुप में आपको करंट अफेयर पोस्ट कर दिया गया होगा, सामान्य हिंदी का study material पोस्ट कर दिया गया होगा और रीजनिंग का। रीजनिंग में ज़्यादातर मटेरियल जो है पीडीएफ फॉर्मेट में आपको क्वेश्चन फॉर्म में दिया गया है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको लाभ होगा। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर आपको दिसंबर 2023 से जून 2024 तक का हमने दे दिया है एक साथ, आगे का आपको मिलता रहेगा, जैसे जुलाई का शायद आज की रात तक या फिर कल चार तारीख तक मिल जाएगा। और उत्तर प्रदेश special current affair जुलाई 2023 से लेकर मई तक का मिल चुका है, इसका आगे का आपको मिलता रहेगा। बाकी बचे हुए जीएस से संबंधित जितने भी सब्जेक्ट हैं उनको 100 डे वाइज वीडियो क्लासेस में कवर करेंगे और नोट्स दिए जाएंगे, मतलब डे वाइज वीडियो क्लासेस के नोट्स दिए जाएंगे उसमें कवर करेंगे और वीडियो क्लासेस 100 के करीब यहाँ पर रखेंगे, 100 से ज़्यादा भी हो सकती हैं अगर यहाँ पर रिवीजन वगैरह हमने जरूरी समझा तो 100 से अधिक भी हो सकती हैं, 110, 115 भी हो सकती हैं। हर सब्जेक्ट के लगभग 10-10 वीडियो क्लासेस यहाँ पर दी जाएंगी। वीडियो क्लासेस 100 से ज़्यादा भी हो सकते हैं। हर सब्जेक्ट के लगभग 10-10 वीडियो क्लासेस और वीडियो मतलब वीडियो क्लासेस के नोट्स दिए जाएंगे। वीडियो क्लासेस रिकॉर्डेड हमने आपके ग्रुप में एक साथ इस बार पोस्ट कर दी है। पिछले वाले ग्रुप में एक एक करके मिली थी तो कई लोगों को समस्या हो रही थी यहाँ पर डाउनलोड वगैरह करने में। आपको वीडियो क्लासेस एक साथ मिल जाएंगी और वीडियो क्लासेस के नोट्स जो हैं वो डेली एक शेड्यूल के फॉर्म में आते रहेंगे, जिसको बारे में अभी मैं बताए दे रहा हूँ। डे वाइज वीडियो क्लास के नोट्स किस तरीके से मिलेंगे, ये शेड्यूल है आपके STRATEGY पीडीएफ में ही ये शेड्यूल लगा रहता है आपके पिंड मैसेज में टेलीग्राम में, तो ये यहाँ पर नोट कर सकते हैं। 28 अगस्त को पहला यहाँ पर मॉड्यूल मिलने लगेगा आपको। अब सामान्य विज्ञान का, फिर भारत के इतिहास का, फिर भारतीय राज्य व्यवस्था का, फिर पर्यावरण का, फिर सामान्य विज्ञान का। 28 अगस्त से शुरू होते हुए फाइनल क्लास नोट्स की पीडीएफ आपको मिल जाएगी ये पाँच दिसंबर को मिल जाएगी और इसके बाद आपको टोटल पीडीएफ मिल जाएगी सब्जेक्ट वाइज। ये पाँच दिसंबर के बाद आपको लग रहा होगा बहुत कम समय बचेगा, निश्चित तौर पर इससे पहले ही हम आपको प्रोवाइड करा देंगे सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ एक निश्चित समय पर। तो डेली वीडियो क्लासेस आपको ऑलरेडी मिल चुकी हैं, जितनी बन चुकी हैं। कुछ एक स्पेशल वीडियो क्लासेस अगर बची होंगी तो दी जाएंगी। सारी वीडियो क्लासेस हमने पहले ही आपको रिकॉर्डेड उपलब्ध करा दी हैं, जिससे जब चाहें आप उसको देख करके रिवाइज कर सकें। डेली क्लास नोट्स हालांकि इसी शेड्यूल के हिसाब से आपको मिलेगा और इस शेड्यूल के हिसाब से जब सारे क्लास नोट्स अपलोड हो जाएंगे डे वाइज वाले, तब आपको सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ यानी एक सब्जेक्ट की एक पीडीएफ कंबाइन करके ग्रुप में अवेलेबल करा दी जाएगी। डे वाइज वीडियो नोट्स जो है ये 10 बजे प्रतिदिन दिया जाएगा और वीडियो तो आपको ऑलरेडी ग्रुप में दे दिए गए हैं। सारी क्लासेस कंप्लीट होने के बाद सब्जेक्ट वाइज कंप्लीट नोट्स दिए जाएंगे। जैसे ये वीडियो क्लासेस के नोट्स जब कंप्लीट हो जाएंगे 100 दिवस में 100, तब आपको कंप्लीट सब्जेक्ट वाइज नोट्स भी मिल जाएंगे। यानी कि अक्टूबर के बाद आपको 14 अक्टूबर के बाद या फिर जिस भी दिन आपके सारे डे वाइज नोट्स वाले शेड्यूल पूरा हो रहा है तो उसके बाद आपको सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ मिल जाएगी। TEST SERIES की बात करें, study for civil services की TEST SERIES में क्वेश्चन Latest TREND और पैटर्न के हिसाब से होते हैं, PYQ पर आधारित रहते हैं, लेकिन PYQ से कॉपी पेस्ट नहीं रहते हैं कि PYQ भी उठा करके कॉपी पेस्ट कर दी कर दिए। ऐसे study for civil services की टीम TEST SERIES ना कभी बनाती है ना आगे कभी बनाएगी। study for civil services का रिकॉर्ड रहा है, हमने 2017 के आर ओ आर ओ से काम करना शुरू किया है, आप वहाँ पर देख सकते हैं। हर बार TEST SERIES फ्रेश और नई ड्राफ्ट की गई थी। एक आधे क्वेश्चन मैच कर सकते हैं तथ्यात्मक वाले, लेकिन कभी भी TEST SERIES ऐसे नहीं हमने किया कि पुराने क्वेश्चन रीशफल कर दिए गए हों जैसे मार्केट में हो रहा है। तभी यहाँ पर सिलेक्शन रेशियो भी नहीं दे पा रहे हैं अन्य संस्थान, क्योंकि मेहनत नहीं कर रहे हैं। जैसे एग्जाम बोर्ड मेहनत कर रहे हैं नए क्वेश्चन ड्राफ्ट करने में, पूरे सिलेबस के नवीन क्वेश्चन बनाने में, अलग तरीके के क्वेश्चन बनाने में, टफ क्वेश्चन ट्रिकी क्वेश्चन बनाने में, ऐसे कोचिंग संस्थान मेहनत नहीं कर पा रहे हैं और ना ही छात्रों से करवा पा रहे हैं। यहाँ पे समस्या हो रही है। Study for civil services team मेहनत करने में, मेहनत करवाने में विश्वास रखता है और हमारा मानना भी है कि जो छात्र मेहनत करते हैं, मेहनती छात्र हैं, वही आगे जा करके इन प्रतिष्ठित पदों पर पहुँचे। छियालीस TEST SERIES आपको यहाँ पे कराई जाएगी। सभी फ्रेश टेस्ट होंगे यहाँ पर, दस जीएस के फुल लेंथ टेस्ट होंगे, हर टेस्ट में 140 प्रश्न होंगे जैसे आपको पेपर आता है जीएस वाला। दस समान हिंदी के फुल लेंथ टेस्ट होंगे जैसे साठ प्रश्नों वाला पेपर आता है। दस जीएस के सेक्शनल टेस्ट होंगे, हर टेस्ट में पचास प्रश्न होंगे। और दस समान हिंदी के सेक्शन वाइज टेस्ट होंगे जिसमें हर टेस्ट में पचास प्रश्न होंगे। दस रीजनिंग के टेस्ट होंगे टेस्ट होंगे जिसमें हर टेस्ट में पचास प्रश्न होंगे। तो इस तरीके से आपके टेस्ट होंगे आर ओ आर ओ के। और TEST SERIES में नवीन क्वेश्चन यहाँ पे कराए जाएंगे, जैसे आपका री एग्जाम वाला पेपर हुआ था उसी स्तर के क्वेश्चन यहाँ पे कराए जाएंगे। और टफ क्वेश्चन के लिए आपको पहले से तैयार किया जाएगा। PAID QUIZ की बात करें तो PAID QUIZ आपने देख लिया होगा, तमाम क्वेश्चन ऑलरेडी अपलोड कर दिए गए हैं। Practice के लिए क्वेश्चंस का भंडार हमने भर रखा है, खूब Practice आप करिए। मैंने आपको जैसे बताया कि हिंदी वाला जो पेपर हुआ था साठ में से अट्ठावन क्वेश्चन आप कर सकते थे, जो सिंगल पीडीएफ जो हमने दी है हिंदी का जो study material सिंगल पीडीएफ में दे दिया गया है उससे, और हमारी PAID QUIZ से अट्ठावन क्वेश्चन कर सकते थे।
TEST SERIES का काउंट ही नहीं कर पाए थे हम R O R O leak के चक्कर में हम लोग अपनी पीडीएफ का एनालिसिस नहीं कर पाए कि TEST SERIES से आखिर कितना आया। तो अट्ठावन क्वेश्चन सिंगल पीडीएफ और PAID QUIZ से करे जा सकते थे हिंदी में, और जीएस वाले में भी बहुत लाभ TEST SERIES से और PAID QUIZ से मिला था लोगों को। आप भरपूर प्रैक्टिस कर सकते हैं, पूरे सिलेबस की प्रैक्टिस इसमें कर सकते हैं हमारे PAID QUIZ group में आकर के। कई सारे लोग ऐसे भी हैं जो इधर उधर संस्थानों में जो है एडमिशन लिए थे, लेकिन PAID QUIZ हमारी लगाए थे और PAID QUIZ से उनको मैक्सिमम लाभ मिल गया था। प्रतिदिन साठ प्रश्न यहाँ पे जीएस के पचास प्रश्न यहाँ पर पचास पचास प्रश्न जीएस के, हिंदी के साठ प्रश्न यहाँ पे कराए जा रहे हैं। कई सारे अपलोड हो चुके हैं और आगे भी जैसे ही परीक्षा तिथि के बीस मतलब ये करीब साठ दिवस बचे होंगे, दो महीने बचे होंगे, आपको क्वेश्चंस की संख्या ज़्यादा देखने को मिलेगी और कई सारे tough tricky question, latest trend वाले क्वेश्चंस आपको कराए जाएंगे। TEST SERIES का शेड्यूल ये आप देख सकते हैं। पहला टेस्ट आपका दो सितंबर शुरू होगा, फिर लगातार यहाँ पे ती-, तीन सितंबर, चार सितंबर, पाँच, छः और सात को यहाँ पर हिंदी के सेक्शनल टेस्ट होंगे। फिर जीएस के सेक्शनल टेस्ट आपको शुरू हो जाएंगे नौ सितंबर से और ये चलेंगे उन्नीस सितंबर तक। फिर हिंदी के फुल लेंथ टेस्ट शुरू हो जाएंगे बीस सितंबर से और फिर ये लगातार जीएस के फुल लेंथ टेस्ट दो अक्टूबर से शुरू होकर के ये आपके चलते रहेंगे छब्बीस नवंबर तक। फिर रीजनिंग के टेस्ट आपके एक सितंबर शुरू होकर के तीन नवंबर तक ही चलते रहेंगे। तो लगातार टेस्ट आपको देते जाना है, लगातार प्रैक्टिस में बने रहना है। इसी वजह से जो आगे हम शेड्यूल आपको बताने जा रहे हैं छः सात घंटे स्टडी का, उसको भी फॉलो करना जरूरी है। जो लोग इस शेड्यूल को फॉलो करेंगे, हमारे स्टडी मटेरियल को फॉलो करेंगे, यही स-, स्टडी मटेरियल आपके लिए SELECTION MATERIAL साबित होगा आगे जाकर के एग्जाम में। क्लास नोट्स के साथ जो हमने रिकॉर्डेड क्लासेस ऐड किया है, रिकॉर्डेड क्लासेस बहुत बड़ी नहीं होगी, ऐसा नहीं होगा कि हमें एक टॉपिक को दो दो तीन तीन घंटे खींचेंगे, ऐसा नहीं करेंगे। रिकॉर्डेड क्लास बहुत, अ, हद तक सामग्री केंद्रित होगी, यानी कि कंटेंट फोकस्ड होगी, जिसमें आपको, अ, एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में अच्छा तरीके से कंटेंट को समझा दिया जाए। जो बारीकियां हैं, जो तथ्य हैं, जिन पर फोकस करना चाहिए आपको, अ, पढ़ाई के दौरान, उनको समझा दिया जाएगा। कई सारी अवधारणाएं यानी कि कॉन्सेप्ट होते हैं, अ, जैसे अगर साइंस पढ़ रहे हैं तो जैसे उदाहरण के तौर पर आर्किमिडीज प्रिंसिपल, उसका उपयोग क्या होता है, अ, हमारी डेली लाइफ में। विभिन्न जो साइंस के कॉन्सेप्ट होते हैं उनका उपयोग क्या होता है, डीएनए क्या है, जीन क्या है, ये सब, और उद्योग से संबंधित जो चीज़ें होती हैं, अ, ज्योग्राफी में, ये सब समझाने पर फोकस किया जाएगा। इसमें हम लाइव इसीलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि लाइव क्लास बहुत लंबा फिर टाइम फ्रेम हो जाता है, उसमें स्टूडेंट डाउट भी पूछ रहा है अपने, कई बार कनेक्शन का इशू होता है। तो डेली रिकॉर्डेड क्लासेस के फॉर्म में आपके कॉन्सेप्ट क्लियर किए जाएंगे, फिर उन्हीं क्लास नोट्स को आप रिवाइज कर सकते हैं। मतलब जो भी डेली रिकॉर्डेड क्लासेस में दिखाया जाएगा कंटेंट यानी पाठ्य सामग्री, वही आपको क्लास नोट्स फॉर्म में प्रिंटेबल फॉर्मेट में भी मिल जा रही है। तो दो तरफा आप रिवीजन कर सकते हैं, एक तो डेली रिकॉर्डेड क्लासेस सुनते समय, देखते समय, उसको स्टडी करते समय, और एक जब आप रिवाइज करेंगे क्लास नोट्स से। और यहाँ पर यह भी सुविधा है, ऐसा नहीं है कि एक बार ही आपके पास मौका है डेली क्लास देखना है या क्लास नोट्स के माध्यम से, आप दोनों में से, अ, किसी भी, अ, फॉर्मेट का डाउट, यानी कि क्लास नोट्स में अगर कोई डाउट है, डेली क्लास में कोई चीज़ नहीं समझ पाए हैं, तो डाउट क्लियरेंस का ग्रुप है, उसमें एजुकेटर है, आप उसमें पूछ सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है कि हमें ये चीज़ नहीं समझ में आई रिकॉर्डेड क्लास में, या फिर ये क्लास नोट्स में जो ये अवधारणा है ये नहीं समझ में आई, ये तथ्य नहीं समझ में आया, तो आप उसमें डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में तो पूछ ही सकते हैं। विषय वस्तु को समझाने पर इसमें बल दिया जाएगा। जो कुछ चीज़ें जैसे तथ्यात्मक है जो आपको याद करनी पड़ती हैं, कुछ वैल्यूज़ आपको याद करनी पड़ती हैं, कुछ आंकड़े आपको तैयार करने पड़ते हैं, उनमें आपको समझाया जाएगा किस तरीके से तैयार कर, कर, कर सकते हैं, आप क्या टेक्निक अपना सकते हैं। और हमेशा ही जो तथ्यात्मक तैयारी है वो छात्र को ही करनी पड़ती है। तो जो हमारी रिकॉर्डेड क्लासेस हैं उसमें पाठ्य सामग्री को समझाने पर बल दिया जाएगा और तथ्यात्मक जानकारी को कैसे अच्छे तरीके से स्मरण रख सकते हैं उन टेक्निक्स पर फोकस किया जाएगा। डेली छः से सात घंटे का ये रफ टाइम प्लान आप बना सकते हैं, चाहे क्लास वाइज पढ़िए चाहे सब्जेक्ट वाइज। सब्जेक्ट वाइज आप पढ़ सकते हैं। क्लास खत्म होने के बाद क्लास नोट्स जब सारे अपलोड हो जाएंगे और क्लास वाइज लेक्चर आपके मिल जाएंगे रिकॉर्डेड क्लासेस के फॉर्म में, उसके बाद आप सब्जेक्ट वाइज रिवीजन शुरू कर सकते हैं। क्लास वाइज किस तरीके से पढ़ सकते हैं डेली छः सात घंटे में, इसको एक बार देख लेते हैं। डेली क्लास के जो नोट्स मिलेंगे उसके रिवीजन के लिए हम दो घंटे यहाँ पर टाइम मान रहे हैं। अगर आपने एक बार वीडियो लेक्चर देख लिया, वीडियो लेक्चर करीब एक, एक आवर का हम लोग यहाँ पर मान लेते हैं, एक घंटे का, एक घंटे का वीडियो लेक्चर हो गया और रिकॉर्डेड क्लास जो है और डेली क्लास के नोट्स पढ़ने में आप अगर तीन घंटे व्यतीत करेंगे तो पूरे टॉपिक की क्लैरिटी आपको मिल जाएगी। बस ये करना होगा कि उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। प्रैक्टिस आपकी PAID QUIZ में लगातार चल रही है। Practise जो है वो क्लास वाइज नहीं होगी, एक बात समझिएगा, प्रैक्टिस ओवरऑल सिलेबस के हिसाब से हो रही है। तो आप चाहें तो क्विज ग्रुप बाद में अटेम्प्ट कर सकते हैं, मतलब क्विज के क्वेश्चंस बाद में कर सकते हैं जब आप बीस क्लास, तीस क्लास, चालीस क्लास देख चुके हों। तो डेली क्लास के नोट्स के रिवीजन के लिए दो घंटे और डेली क्लास देखने के लिए एक घंटे करीब, रीजनिंग प्रैक्टिस के लिए करीब तीस मिनट निकालिए और हिंदी पढ़ने के लिए करीब पैंतालीस मिनट निकालिए। और हिंदी केवल और केवल study for civil services के नोट्स से ही पढ़िएगा जो पीडीएफ आपको दी गई है। करंट अफेयर पढ़ने के लिए तीस मिनट मान के चलते हैं और बाकी टाइम यहाँ पर रिवीजन और क्विज प्रैक्टिस करिए, PYQ प्रैक्टिस करिए और जब TEST SERIES आ जाएगी तो TEST SERIES प्रैक्टिस करिए। ये एक रफ टाइम प्लान यहाँ पर है। इतना लगभग आपको सब्जेक्ट वाइज डिवीजन करना चाहिए। अगर आपको लगता है कहीं पर घटाना बढ़ाना है तो आप अपनी सुविधा के हिसाब से, समझ के हिसाब से अपने डेली शेड्यूल में परिवर्तन कर सकते हैं। RO ARO का जो एग्ज़ाम है, जिस हिसाब का एग्ज़ाम होता है, जीएस वाला का अगर हम बात करें बेसिकली, तो विषय वस्तु से ये सब पूछा जाता है, जैसे आपने देखा होगा पेपर में भी कि कहाँ पे आ, क्या है, कब हुआ था कोई इवेंट, इतिहास में कब क्या हुआ था, उसको कालक्रम में लगा दीजिए। जैसे इतिहास में पूछा गया कि सामन कमीशन भारत क्या दो बार आया था, किस डेट से लेकर किस डेट तक आया था, और जो अमृतसर की संधि हुई थी उसकी डिटेल पूछी गई, अन्य संबंधित जानकारी तथ्य कई बार पूछ लेते हैं, एक ही तरीके के इवेंट में कई तथ्य पूछ लेते हैं, उसमें बता बताना होता है कौन सा सही है कौन सा नहीं सही है। ऐसे ही भूगोल में और बाकी सब्जेक्ट में कथन और कारण वाले प्रश्न इस बार कई सारे बने थे। कथन कारण वाले इतने प्रश्न पहले नहीं बना करते थे अगर आपको याद हो, लेकिन अब क्यों और कैसे पर बहुत फोकस किया जा रहा है विषय वस्तु में। कथन कारण वाले प्रश्न इसमें बन रहे हैं, स्टेटमेंट और रीज़न वाले, असर्शन रीज़न वाले हम लोग कह सकते हैं। इसमें कोई चीज़ हुई है ये तो पता हो, होना ही चाहिए आपको, क्यों हुई है, क्या उसके पीछे बैकग्राउंड रहा होगा, आफ्टर मैथ उसका क्या है, इस पर भी विचार करना है। इनमें से कौन सा सही है, इनमें से कौन सा नहीं सही है, तो यानी कि जो टैबुलर जानकारी, जैसे कंट्री कैपिटल से दो सवाल इसमें आए थे, हिस्ट्री ज्योग्राफी मिक्स करके दो प्रश्न इसमें आए थे। टैबुलर जानकारी जो कई सारी लिस्टिंग हम लोग बोलते हैं वो आपको तैयार करनी पड़ती है इसमें, तो लिस्टिंग भी यहाँ पर भरपूर दी जाएगी। जैसे लोकल विंड, स्थानीय पवन, इस बार जो पुनर्परीक्षा होगी उसमें एक प्रश्न अपेक्षित है ही, आप मार्क कर लीजिए कि वो तो पढ़ना ही पढ़ना है। तो इस तरीके की टेबल्स आपको हमारे क्लास नोट्स में मिलेगी। तो विषय वस्तु से इसी प्रकार के प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। क्या है, कहाँ है, कब है, क्यों है, अन्य संबंधित जानकारी, उससे संबंधित तथ्य, और क्यों और कैसे है, और इनमें से कौन सा सही है, इनमें से कौन सा नहीं सुमेलित है, ये वाला। ऐसे ही प्रश्न आपके बनते हैं। जो लोग पहली बार तैयारी करते हैं उन्हें लगता है कि ये सब कैसे तैयार होगा, इतनी सारी डेट्स हैं ज्योग्राफी में, इतने सारे अवधारणाएं हैं, मतलब इतनी सारी डेट्स हैं हिस्ट्री में, एनवायरनमेंट में भी डेट्स हैं, ज्योग्राफी में, स्कीम्स में इतनी सारी डेट्स हैं, प्लस कई सारे कॉन्सेप्ट हैं, फैक्ट हैं कई सारे अलग अलग जो है सिलेबस के टॉपिक्स के। तो ये तथ्य कैसे तैयार होंगे? तो तथ्य वैसे ही तैयार होते हैं जैसे हमने बताया कि आपको जैसे हमने क्लास दी, पहले रिकॉर्डेड क्लास देखी और फिर क्लास नोट्स यहाँ पर पढ़े, क्लास नोट्स की रीडिंग की, और फिर प्रैक्टिस आप कर रहे हैं लगातार, PAID QUIZ से प्रैक्टिस कर रहे हैं उसका लाभ मिल रहा है, TEST SERIES से प्रैक्टिस कर रहे हैं उसका लाभ मिल रहा है, PYQ देख रहे हैं उससे समझ बना रहे हैं, और जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आ रहा है फिर क्लास नोट्स का आपने एक बार रिवीजन किया। रिवीजन किससे करना है? रिवीजन क्लास नोट से करिएगा, ठीक है। रिकॉर्डेड क्लासेस से रिवीजन मेरे हिसाब से उतना सही नहीं रहेगा जितना क्लास नोट से आप बार बार कोई चीज़ पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा जो आ, कह सकते हैं सिस्टम है, इसी से लोग अपना एग्जाम क्लियर करते हैं और इसी से आगे भी क्लियर करेंगे, इसी से आपको भी करना है। तो प्रैक्टिस यहाँ पे बहुत रिलेवेंट होती है जब भी वस्तुनिष्ठ पेपर होता है। कंटेंट हम आपको दे रहे हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस भी अब आपको मिलनी शुरू हो जाएंगी। इसकी मल्टीपल टाइम्स रिवीजन स्टूडेंट को करना है। मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करने में भी स्टूडेंट का ही यहाँ पर मेन योगदान रहता है। कोई भी इंस्टीट्यूट आपकी हेल्प मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करने में नहीं कर सकता है। इस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आते हैं ये हम Latest ही देख पाएंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है 2023 का जो पेपर 11 February 2024 को हुआ था, इससे पहले वाला नहीं देखेंगे क्योंकि Latest TREND इसी से पता चल रहा है। History, geography, polity, economy, science, environment, reasoning, current affair और बाकी जितने भी टॉपिक्स होते हैं उनसे प्रश्न आए थे। हमेशा की तरह भूगोल से ज़्यादा प्रश्न इसमें आए थे। भूगोल से प्रश्न आने का एक कारण भी है क्योंकि जो व्यापार वाणिज्य है कई बार भूगोल से लिंक करके आजकल आयोग नए तरीके के प्रश्न बना रहा है। आप खुद ही देखेंगे व्यापार वाणिज्य और भूगोल को मिला करके, कृषि को मिला करके चार पाँच छः तक प्रश्न इसमें देखे गए थे। मिट्टी कैसे कृषि से लिंक है, प्रौद्योगिकी और कृषि और पर्यावरण आपस में क्या अन्योन्याश्रित संबंध रखते हैं, इनसे प्रश्न बन रहे हैं। तो जाहिर सी बात है भूगोल का वेटेज ज़्यादा आ जाता है क्योंकि इसमें वर्ल्ड ज्योग्राफी भी आती है, इंडियन ज्योग्राफी भी आती है, फिजिकल ज्योग्राफी भी आती है, ह्यूमन ज्योग्राफी भी आती है, आर ओ आर ओ में ज्योग्राफी अच्छी खासी आती है। हिस्ट्री के भी अठारह प्रश्न इसमें आए थे, एंशिएंट, मिडवल, मॉडर्न सब कुछ इसमें आया था। यूपी जीके यूपी करंट का वेटेज लगातार बढ़ रहा है। यूपी जीके यूपी करंट से ग्यारह प्रश्न इसमें आए थे, इस बार जीके से ज़्यादा आया था, कई बार यूपी करंट भी आ सकता है। तो ये पैटर्न है यहाँ पे। करंट अफेयर से प्योरली अठारह सवाल नेशनल इंटरनेशनल वाले से आए थे, विविध से इस बार बारह प्रश्न इस बार बने थे। एनवायरनमेंट से एक ही प्रश्न इसमें आया था, आपकी बार एनवायरनमेंट से ज़्यादा प्रश्न हो सकते हैं तो साइंस के वेटेज थोड़ा सा घट जाएगा, कह सकते हैं प्रश्नों की संख्या घट सकती है। आर्ट कल्चर से भी चार प्रश्न इसमें आए थे। तो ये Latest TREND है आर ओ आर ओ का, इसी के अराउंड आपको मिलेगा। ऐसा हो सकता है कि जब पुनर्परीक्षा होगी भूगोल से प्रश्न रह जाए उन्नीस और छः प्रश्न इधर उधर शिफ्ट हो जाएंगे, कहीं जो है पर्यावरण में शिफ्ट होगा, कहीं साइंस में, विज्ञान में, कहीं करंट अफेयर में, कहीं यूपी जीके में।
हिंदी प्लस जीएस में आपका आइडियल स्कोर क्या होना चाहिए? कट ऑफ से पार जाना हमारा लक्ष्य, तभी मेंस लिख पाएंगे। प्रीवियस ईयर का cut off यहाँ पर लिख रखा है हमने, लेकिन अब ज़्यादा कोई इसका महत्व नहीं रह गया है। लास्ट टाइम cut off 2016 RE EXAM का आया था, जो एग्जाम 2020 में हुआ था सितंबर में, तो एक सौ उनतीस cut off यहाँ पर यूआर के लिए गया था, आरओ पोस्ट के लिए। पेपर उस समय ईजी मॉडरेट टाइप का था। अब पेपर कैसा हो रहा है? पेपर आपने देखा मॉडरेट टू डिफिकल्ट साइड पूछा गया जीएस वाला, और ईजी मॉडरेट टाइप पूछा गया है हिंदी वाला। तो हिंदी में तो आप पचपन प्लस ला सकते हैं। हमारा स्टडी मटेरियल पढ़ करके, PAID QUIZ Follow करके, TEST SERIES लगा करके पचपन सत्तावन नंबर आप ला सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत लगेगी, लेकिन पेपर करते समय आसानी महसूस करते हैं आप, और काफ़ी लोग लाए भी हैं। जीएस का जो है वही गेम चेंजर अब साबित हो रहा है। जीएस में 140 प्रश्नों में करीब 15 रीजनिंग के, 14-15 रीजनिंग के होते हैं। आपको कम से कम यहाँ पर टारगेट रखना होता है 70 सही प्रश्नों का। 70 सही प्रश्न भी आप निकाल ले गए तो आप यूआर में cut off क्लियर कर लेंगे, बशर्ते आप यहाँ पर 55 लाए हो। इतना ही यहाँ पर cut off मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। और अभी जो एग्जाम हुआ है इसका अगर cut off आया होता तो यूआर का 115, 120, 122 से ज़्यादा cut off ना गया होता। तो यही हम मान करके चल रहे हैं कि 70 आप करीब टारगेट रखिए और मॉडरेट डिफिकल्ट पेपर में 70 टारगेट रहेगा, 70 से 75 मार्क्स आप कोशिश करें कि इसमें लाएं, नेगेटिव मार्किंग हटा करके, क्योंकि वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग भी है, ये ध्यान रखना है हमेशा ही। वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग में 70 से 75 सही प्रश्न आपको जीएस में निकालने का टारगेट रखना है। और हिंदी का जिस हिसाब का पेपर आ रहा है आपको 55 प्लस इसमें इंश्योर करना ही करना है, क्योंकि एक दो सवाल तो डिस्प्यूटेड वाले होते हैं। 55 प्लस यहाँ पर स्कोर करने का आपको टारगेट रखना चाहिए। कुछ फाइनल गाइडलाइंस यहाँ पर सुन लीजिए एक बार। study for civil services का ही कंटेंट आपको तैयार करना है। मैं स्पष्ट तौर पर बता दूं, क्योंकि बार बार डाउट आते हैं कि क्या हमें जो मार्केट में PYQ कंपाइलेशन आ रही है उनको लेने की ज़रूरत है, क्या समान हिंदी के लिए फला बुक लेने की ज़रूरत है, क्या फला TEST SERIES या मैगजीन लेने की ज़रूरत है, तो उत्तर है नहीं। जो भी कंटेंट यहाँ पर आपको दिया जाएगा क्लास नोट्स के माध्यम से, डेली रिकॉर्डेड लेक्चर्स के माध्यम से और PAID QUIZ TEST SERIES के माध्यम से, और जो कुछ अलग गाइडेंस भी हम लोग कई बार देते हैं वॉइस मैसेजेस के माध्यम से या फिर कई बार लाइव भी हम लोग करते हैं, तो इस तरीके से आपको सब कुछ यहीं पर मिल जाएगा। वन स्टॉप डेस्टिनेशन में study for civil services का ग्रुप होता है। वन स्टॉप डेस्टिनेशन सिर्फ कहने के लिए नहीं है, यह बात जो है लागू भी करते हैं हम लोग कि जो यहाँ पे दिया गया है वही आपको स्टडी करना है और उसी से आपका cut off क्लियर होगा। सभी सब्जेक्ट के लिए आपको तैयारी करनी पड़ेगी। कोई ऐसे दो सब्जेक्ट तीन सब्जेक्ट हम नहीं चुन सकते हैं, क्योंकि आपने वेटेज देखा। वेटेज इसीलिए दिखाना होता है क्योंकि आप देखिए कि हर टॉपिक से, चाहे आर्ट कल्चर ही हो, चाहे यूपी करंट अफेयर हो, यूपी जीके हो, सबसे कुछ ना कुछ प्रश्न आए हैं। ज्योग्राफी हिस्ट्री से ज़्यादा प्रश्न आते हैं कई बार, लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि सिर्फ ज्योग्राफी हिस्ट्री से cut off निकाल लें या फिर सिर्फ इन्वायरमेंट साइंस और पॉलिटी से cut off निकाल दें। इस तरीके से चीज़ नहीं काम करती हैं। आपको ओवरऑल सिलेबस तैयार करना होगा। ओवरऑल सिलेबस तैयार करने के लिए आपको काफ़ी समय भी मिल गया है। study for civil services के प्रैक्टिस रिसोर्सेज को Follow करिए, क्योंकि फ्रेश क्वेश्चंस आपको यहीं पर मिलते हैं। TEST SERIES आप देखिए, हर बार फ्रेश TEST SERIES बनाई जाती है। PAID QUIZ के क्वेश्चन भी PYQ से इंस्पायर्ड है, लेकिन केवल PYQ नहीं है। PYQ के जरूरी वाले प्रश्न PAID QUIZ में आपको कराए जाते हैं, लेकिन हमारा PAID QUIZ जो है कह सकते हैं रिसोर्स इंटेंसिव होता है और आपको डिलीजेंटली तैयार करता है, आपको तैयार करता है एग्जाम के लिए। ठीक है, सिर्फ PYQ हम लोग नहीं देते हैं PAID QUIZ में, इस वजह से।
PAID QUIZ को लगातार Follow करते रहिएगा। PAID QUIZ से डायरेक्टली आपको एग्जाम में कई बार क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं हर बार। PAID QUIZ का बहुत रेलिवेंस है, TEST SERIES आपको लगानी है। PYQ कंपाइलेशन भी जरूरी है। PYQ कुछ अभी भी तीन चार डायरेक्टली आ जाते हैं, उसका एडवांटेज है। और ओवरऑल सिलेबस तैयार करने में आपको सहूलियत मिलती है। रिकॉर्डेड क्लासेस जब आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ कुछ PYQ इससे सॉल्व करेंगे तो रिकॉर्डेड क्लासेस का ज़्यादा लाभ मिलेगा। PYQ syllabus का एक भाग है, ये पूरा सिलेबस नहीं है। मैं बार बार लिख देता हूँ कि कुछ लोग अभी भी इस मुगालते में हैं कि PYQ तैयार करके आप एग्जाम निकाल लेंगे, ऐसा नहीं होगा। PYQ syllabus का एक भाग है, सिलेबस तैयार करने में आपको हेल्प करेगा, लेकिन PYQ से cut off नहीं निकल सकता जीएस का। कैंसल्ड पेपर से हमें हमें समझना जरूरी है कि अस्सी पचासी प्रश्न सही करने चाहिए, क्योंकि हिंदी का पेपर हर बार ईजी मॉडरेट टाइप रह जाता है, ईजी टाइप रह जाता है कुल मिलाकर। अगर आप हमारे स्टडी मटेरियल से पढ़ते हैं तो बहुत ईजी टाइप का पेपर हम लोग मानते हैं इसको, जो इस बार हिंदी का आया था। तो यहाँ पर मैंने अस्सी पचासी लिख दिया है, ये इसलिए लिखा है क्योंकि कई बार पेपर बदल भी सकता है। ऐसा हो सकता है पुनर्परीक्षा के प्रश्न थोड़े सरल हों तो आपको अपना एफर्ट बढ़ाना पड़ेगा। जिस हिसाब का पेपर इस बार आया था उसमें आपको सत्तर पिछहत्तर सही चाहिए थे, और अगर पेपर थोड़ा सा ईजी साइड रहता है तो अस्सी पिचासी आपको चाहिए होंगे। ईजी मॉडरेट टाइप जो लोग पूरा सिलेबस कवर करते हैं वो पेपर के दिन समझ जाते हैं कि आ, हमारा जो है क्या सही आ, स्कोर होना चाहिए या फिर कितना सही अटैम्प्ट होना चाहिए। बाकी इस, इसके लिए गाइडेंस आगे मिलता रहेगा कितना अटैम्प्ट करें, लेकिन अभी आप स्टडी मटेरियल पर फोकस करिए। कैंसिल पेपर समझना होगा कि जीएस मॉडरेट डिफिकल्ट साइड ही आ रहा है लगातार। जब 2021 में भी पेपर हुआ था, थोड़ा सा डिस्प्यूटेड पेपर था वो, प्रश्न थोड़े से गलत पूछ लिए गए थे कई सारे, उसको अगर छोड़ दे तो तब भी मॉडरेट लेवल का था, इस बार भी मॉडरेट टू डिफिकल्ट साइड ही पेपर है। तो आर ओ आर ओ का चाहे पुनर्परीक्षा हो, चाहे एग्जाम मेन्स का हो, चाहे जीएस वाला मेन्स का हो, हिंदी वाला मेन्स का हम लोग देख सकते हैं, ऑब्जेक्टिव वाला, थोड़ा सा कठिन साइड ही एग्जाम रहता है और इसी वजह से cut off थोड़ा सा कम ही रहता है। डेली आपको छः सात घंटे यहाँ पर निकालने हैं। अगले चार पाँच महीने का जो समय मिल गया है, आपने देखा होगा कई बार आपका पेपर अच्छा नहीं होता है और फिर आपको बहुत लंबा वेट करना पड़ जाता है। ग्यारह फेब को जो पेपर हुआ था उसमें अगर आप अच्छा नहीं कर पाए तो एक तरीके से आपको बून मिला है, आपको आ, कह सकते हैं कि दोबारा मौका दिया है ज़िंदगी ने, तो इस तरीके से इसको तैयार करिए। आप छः सात घंटे पढ़ते हुए जो भी स्टडी मटेरियल यहाँ पे दिया गया है उसको तैयार करते हुए cut off निकालने की पूरी कोशिश कर सकते हैं और एक बहुत अच्छा प्रयास कर सकते हैं। पढ़ना आप ही को पड़ेगा, लेकिन डेली क्लास नोट्स तो आपको ग्रुप में से ही मिलेंगे, स्टडी मटेरियल ग्रुप में, और रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलेगी। लेकिन जो स्टडी मटेरियल है डेली क्लासेस के फॉर्म में और जो आगे सब्जेक्ट वाइज वो दे दिया जाएगा कंबाइन करके, उसके अलावा भी आप दिए गए नोट्स का शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं चाहे तो। शॉर्ट नोट मेकिंग काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस होती है, अच्छे तरीके से आप चीज़ें लर्न कर पाते हैं कई बार। उसका एक मेथड मैं आपके साथ साझा कर दे रहा हूँ, जो बनाना चाहें वो बना सकते हैं, अदरवाइज क्लास नोट से ही आप रिवाइज करते रह सकते हैं। जैसे सिकल सेल एनीमिया है, काफ़ी चर्चा इसकी हुई थी, वर्ष 2023 से ही होना शुरू हो गया था मिड से, और बजट में भी इसको अनाउंस किया गया था। बजट 2023-24 में सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन कार्यक्रम सरकार ने अनाउंस किया था। तो इसका क्या सिग्निफिकेंस है, सिकल सेल एनीमिया का उदाहरण क्या है, सिकल सेल एनीमिया हमारी बॉडी में क्या प्रभाव डालती है, उन्मूलन कार्यक्रम का टारगेट क्या है, इसका लक्ष्य क्या है, और कितने राज्यों को इसमें आच्छादित किया जाएगा, सब इसमें आप लिख सकते हैं। वैसे तो ये जो भी है, जो भी स्कीम है या फिर जो भी कॉन्सेप्ट है, उसको नोट्स फॉर्म में कवर किया गया होगा डेली नोट्स में और सब्जेक्ट वाइज में भी किया जाएगा। लेकिन आप अच्छे तरीके से रिवाइज करने के लिए इस तरीके की नोट मेकिंग चाहें तो कर सकते हैं। ये एक प्रोटोटाइप मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे कोई भी नोट मेकिंग आपको करनी है, इस तरीके का डायग्राम फॉर्म काफ़ी उचित रहता है लंबे समय तक इसको याद करने के लिए। जैसे सिकल सेल अनीमिया, तो ये क्या होता है सबसे पहले ये आरबीसी डिसऑर्डर है। रेड ब्लड कॉर्पसल्स यानी हमारी लाल रक्त कोशिकाओं को प्रभावित करता है। आरबीसी डिसऑर्डर है, आरबीसी के आकार को बेसिकली प्रभावित करता है। आरबीसी का आकार जहां बाई कॉन्केव शेप का होता है, इस डिसऑर्डर के होने पर हो जाता है सिकल यानी दरांती के शेप का, हंसिया के शेप का हो जाता है। तो इससे क्या होता है, इससे बॉडी में प्रभाव ये होता है कि आरबीसी जो जो कि आरबीसी का जो काम है, मूलभूत वर्क जो है ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करना, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट अच्छे से नहीं कर पाता है क्योंकि सिकल शेप के जो ये आरबीसी बन जाते हैं ये हमारे कैपिलरीज में फंसने लगते हैं। और इसके भी कई सारे साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, जैसे oxygen shortage in human body, chest syndrome, swelling in hands and feet. Tribal area और पॉपुलेशन को ज़्यादा प्रभावित करता है sickle cell sickle cell anaemia. तो जो सत्रह राज्य जिन जो फोकस स्टेट हैं सिकल सेल अनीमिया उन्मूलन कार्यक्रम के सत्रह फोकस स्टेट्स, इनमें ज़्यादातर स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर ट्राइबल पॉपुलेशन ज़्यादा है। सिकल सेल एनीमिया का टेस्ट कैसे करते हैं? सिकल सेल एनीमिया का टेस्ट कर सकते हैं हम लोग high performance liquid chromatography test से, एचपीएलसी टेस्ट से, फुल ब्लड काउंट टेस्ट से, एचबी इलेक्ट्रोफोरेसिस से और आइसो इलेक्ट्रिक फोकसिंग से। वर्ष दो के पहले एससीडी के उन्मूलन के लिए कार्यक्रम है और इसको अनाउंस किया गया था बजट 2023-24 में। ऑफिशियली कब पीएम मोदी जी ने इसको लागू किया? शहडोल मध्य प्रदेश में कार्यक्रम के दौरान इसको अनाउंस किया गया था एक जुलाई 2023 को। इसमें लक्ष्य क्या है? जीरो से चालीस वर्ष की आयु के सात करोड़ लोगों की स्क्रीनिंग करनी दो फेज में। पहले साल जीरो से अट्ठारह वर्ष के लोगों की स्क्रीनिंग होगी और सेकंड और थर्ड साल में जीरो से चालीस वर्ष तक के सात करोड़ लोगों की स्क्रीनिंग करने का लक्ष्य रखा गया, यानी टेस्ट करने का कि क्या उन्हें वाकई सिकल सेल डिसीज़ है। सिकल सेल डिसीज़ के लिए फोकस स्टेट्स जो हैं उनके नाम ही लिखे हुए हैं। क्या इसमें उत्तर प्रदेश शामिल है? तो इसमें उत्तर प्रदेश भी शामिल है, ठीक है, यूपी भी इसमें शामिल है। तो इस तरीके से क्लास नोट्स की नोट मेकिंग भी आप कर सकते हैं। बाकी कोई डाउट है आपका क्लास नोट्स में कोई डाउट है, रिकॉर्डेड लेक्चर में कोई डाउट है तो आप डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में पूछ सकते हैं। उसमें एडमिन एक्टिव रहते हैं, विद इन सिक्स आवर्स आपके डाउट का रिप्लाई यहाँ पे किया जाता है। अगर आप ओनली study material वाले ग्रुप में हैं तो जिसमें डेली क्लास नोट्स मिलेंगे, डिस्कशन ग्रुप का सपोर्ट नहीं मिलेगा, आप अपना डाउट इस नंबर पर भेज सकते हैं। विद इन ट्वेंटी फोर आवर आपकी समस्या का समाधान करने का प्रयास किया जाएगा। जो लोग फुल पेड ग्रुप में हैं उनके डाउट क्लियरेंस में हमारा कमिटमेंट होता है कि विद इन सिक्स आवर्स यानी छः घंटे के भीतर आपके डाउट का रिप्लाई किया जाए। ये मैक्सिमम ड्यूरेशन है, इससे पहले ही आपके डाउट्स का समाधान यहाँ पर कर दिया जाता है। तो 15 मई के अराउंड आपकी डेली क्लासेस मिलना शुरू हो जाएंगी। तब तक डेली नोट्स का अध्ययन आप शुरू कर सकते हैं, हिंदी का अध्ययन आप शुरू कर सकते हैं, PAID QUIZ लगाना चाहें तो शुरू कर सकते हैं। इस तरीके से हमारा पेड ग्रुप यहाँ से शुरू हो जाता है। बाकी कोई आपका डाउट है आप डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में रख सकते हैं।